Hello friends, welcome back to my channel. So friends, क्या आपके साथ भी कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी पार्टी फंक्शन में जाना होता है और तभी ध्यान आपका आपके चेहरे की तरफ जाता है, चेहरे पर अनचाहे बाल बहुत ज़्यादा नज़र आने लगते हैं और चेहरा बहुत ज़्यादा डल एंड ड्राई दिखाई देता है। तो ऐसे में आप कई बार पार्टी में जाना कैंसिल कर देते हैं। पर फ्रेंड्स, आज जो होम रेमेडी मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ, ये आपका बिल्कुल भी टाइम नहीं लेगी। इस रेमेडी के इस्तेमाल से फ्रेंड, टू स्टेप रेमेडी है ये, आप ट्राई करेंगे तो आपके अनचाहे बाल भी दूर होंगे और आपके चेहरे पर इंस्टेंट ग्लो भी आने वाला है। तो आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए आइए फटाफट से अब हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें क्या करना है, एक कोई भी पैन लेना है, उसमें एक गिलास के करीब हमें पानी डालना है। आप नॉर्मल फिल्टर का पानी भी ले सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, इसे आप सेम फ्लेम पर गैस पर रख देंगे। साथ ही फ्रेंड्स, आप इसमें आधा नींबू का सारा रस जो है इसमें ऐड कर देंगे। ठीक है, नींबू में विटामिन सी पाया जाता है जो कि चेहरे के दाग धब्बों को भी लाइटन अप करता है एंड रूट्स को भी ये फेशियल हेयर की वीक करता है और हमारे चेहरे को डीपली क्लीन करता है, पोर्स को एकदम से क्लीन करता है। तो ये एक नेचुरल क्लींजर का बहुत अच्छे से काम करता है। तो यहाँ मैंने सारा नींबू का रस इसमें डाल दिया है पानी में। उसके बाद फ्रेंड्स, इस पानी को हम गर्म होने देंगे। इसको हम ढक भी सकते हैं क्योंकि हमें इस रेमेडी को जो फर्स्ट स्टेप है उसमें क्या करना होगा, हमें अपने फेस को स्टीम देना होगा, जिससे क्या होगा, पोर्स ओपन हो जाएंगे, क्लीन हो जाएंगे एंड जो फेशियल हेयर होते हैं उनकी रूट्स भी वीक होने लगती हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं इसमें अच्छे से स्टीम बन गया है।
सो
फ्रेंड्स, यदि आपके पास स्टीमर है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ मैंने इस तरीके से पैन में गर्म पानी के साथ स्टीम रेडी कर लिया है। तो चलिए मैं अब फेस पे स्टीम ले लेती हूँ। आपको क्या करना है, स्टीमर को थोड़ा सा अपने नीचे रखना है, टॉवल से हल्का सा ढक कर लेंगे और स्टीम जो है अपने फेस पर इस तरीके से हिला हिला कर आप अच्छे से ले लेंगे। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, आपके चेहरे पर जितनी भी इम्प्योरिटीज़ होगी, जितने भी गंदगी होगी वो डीपली क्लीन होगा। रूट्स को ये वीक करेगा, पोर्स को ये ओपन करेगा, क्लींस करेगा। इससे आपकी स्किन की जितनी भी गंदगी है मिनटों में रिमूव हो जाएगी। तो स्टीम लेते टाइम थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, केयरफुल होके आप इस स्टीम को लीजिएगा, इससे कि आपको कोई भी तरीके की परेशानी ना हो जाए। सो फ्रेंड्स, स्टीम लेने के बाद आपको क्या करना है, आपको एक बाउल लेना है, उसमें एक चम्मच के करीब आपको ऐड करना है बेसन, जो कि फेस पे स्क्रबिंग का भी काम करेगा और अनवांटेड हेयर को भी रिमूव करेगा। साथ ही एक चम्मच के करीब आप इसमें दही ऐड करेंगे एंड साथ ही आप इसमें एक चम्मच के करीब रोज़ वाटर भी ऐड करेंगे, जो कि पोर्स पर बहुत अच्छे से काम करने वाला है। दही जो है स्किन को मॉइस्चराइज करेगी, क्लींस करेगी। एंड फ्रेंड्स, यदि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, आपकी स्किन एक्ने प्रोन है, तो उसके लिए यहाँ वाइल्ड टर्मरिक का चुटकी भर मैंने इस्तेमाल किया है। ये आपके चेहरे पर होने वाले दाने, रैशेज वगैरह को कंट्रोल करती है एंड साथ ही आपके कलर कॉम्प्लेक्शन को भी वाइटन अप करती है। ये रेमेडी फ्रेंड्स टोटल सारी चीज़ें मिक्स कर लेंगे हम बहुत अच्छे से और कमाल की होम रेमेडी बनके तैयार होगी। आपकी स्किन पर वाइटनिंग का काम करेगी, अनवांटेड हेयर को तो ये रिमूव करेगी ही करेगी। सो फ्रेंड्स, जब आप इस रेमेडी को फेस पे अप्लाई करेंगे तो इस तरीके से पहले स्टीम ले लेंगे।
फेस क्लीन हो जाएगा। उसके बाद इस रेमेडी को आप अपनी फिंगर की हेल्प से या फिर ब्रश की हेल्प से अच्छे से पूरे फेस पर अप्लाई कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, जिस तरीके से मैंने इस रेमेडी को बनाया है, इस फेस पर स्टीम लिया है, बिल्कुल आपको वैसे ही करना है, तभी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिल पाएंगे। फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है, रेमेडी को, आज के वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, तभी आप पूरी प्रोसेस समझ पाएंगे। बीच में आप वीडियो स्किप कर देते हैं या फिर वीडियो छोड़ के चले आते हैं, आपको अच्छे रिजल्ट नहीं मिलते हैं, फिर आपके कमेंट्स आते हैं कि इस रेमेडी ने तो रिजल्ट अच्छा दिया ही नहीं। सो ऐसा नहीं है, बिल्कुल मेरे मेथड के अकॉर्डिंग इस रेमेडी को बनाइए, अप्लाई करिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। दूसरा फ्रेंड्स, ये नेचुरल होम रेमेडीज़ होती हैं, हम इसमें किसी भी तरीके का केमिकल का कोई ऐड नहीं करते हैं जो कि आपको इंस्टेंट एकदम से रिजल्ट दे, लेकिन तब भी नेचुरल चीज़ें हैं, ये बहुत अच्छे से आपकी स्किन को रिजल्ट देती हैं। इनके रिजल्ट लॉन्ग लास्टिंग होते हैं। बाहर की वैक्सिंग वगैरह करा लेते हैं और थोड़े दिनों बाद डबल हेयर ग्रोथ आपकी निकल के बाहर आती है, बाल भी बहुत ज़्यादा कड़ा हो जाता है। लेकिन इस तरीके से आप अनवांटेड हेयर को रिमूव करेंगे तो आपकी स्किन से डीपली hair removal होगा और रूट्स पर ये रेमेडी, ये स्टीम इतने अच्छे से काम करती है कि दोबारा हेयर ग्रोथ वापस जल्दी नहीं आती है। और रेगुलर इस्तेमाल से आप इस रेमेडी के मीन्स एक वीक में आप दो बार इस्तेमाल करेंगे तो धीरे धीरे देखेंगे कि आपका जो फेशियल हेयर ग्रोथ है वो भी स्लो डाउन हो जाएगी और थोड़े टाइम बाद तो कमी हो जाएगी एकदम ही। एंड साथ ही आपके चेहरेपन का जितना भी कालापन, रूखापन, जितनी भी डलनेस, ड्राइनेस है वो दूर होगी। ये रेमेडी आपकी स्किन के कोलेजन को बूस्ट करती है, आपके स्किन पर बहुत अच्छे से ग्लो लेके आती है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस रेमेडी को मैंने पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई कर लिया है। आप इसे एज अ ग्लोइंग पैक की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसे as a hair removal pack की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप इस रेमेडी को जब अपनी स्किन पर अच्छे से लगा लेंगे तो 10 मिनट के लिए स्किन पर इसको ऐसे ही छोड़ देंगे हल्का सा ड्राई होने के लिए। उसके बाद आप इसे एज अ ग्लोइंग पैक की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं तो नॉर्मल पानी से फेस वॉश कर लीजिएगा। यदि आप इसे हेयर रिमूवर पैक की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं तो जैसे मैं आपको बताऊंगी आपको वैसे करना होगा। तो यहाँ मुझे 10 मिनट हो गए हैं, रेमेडी हल्की हल्की सूख गई है। आपको क्या करना है, हाथ में थोड़ा सा रोज़ वाटर ले सकते हैं या फिर नॉर्मल पानी ले सकते हैं। उसके बाद सर्कुलर मोशन में आप इस रेमेडी को रिमूव करेंगे तो इससे क्या होगा फ्रेंड, जो अनवांटेड हेयर होगा, जो लाइट facial hair होता है वो तो तुरंत निकल के बाहर आ जाता है। और इस तरीके से जब आप मसाज करेंगे चेहरे की तो आपके चेहरे पर इंस्टेंट ग्लो आने लगेगा, क्योंकि फेस का जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो बहुत अच्छे से रन करने लगता है, जिसकी वजह से चेहरे पर ग्लो आने लगता है। ठीक है फ्रेंड, तो ये रेमेडी आपकी स्किन को वाइटन अप करेगी, आपकी स्किन टेक्सचर को बहुत ज़्यादा स्मूथ करने वाली है, क्योंकि इसमें हमने बेसन का इस्तेमाल किया है। बेसन जो होता है हमारे चेहरे के ब्लैक हेड, वाइट हेड्स जो होते हैं, डेड सेल्स जो होते हैं, उन्हें रिमूव करके स्किन के टेक्सचर को बहुत ज़्यादा स्मूथ एंड सप्पल बना देता है। तो इस तरीके से आप फेस की मसाज करते हुए इस पैक को जब पूरा रिमूव करेंगे तो आपका अनवांटेड हेयर भी रिमूव हो जाएगा और आपके चेहरे की मसाज भी हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, इस रेमेडी के इस्तेमाल से आप अपने हाथ पैरों की टैनिंग को भी रिमूव कर सकते हैं, हेयर्स को भी रिमूव कर सकते हैं, बॉडी के किसी भी पार्ट के हेयर को बहुत आसानी से रिमूव कर सकते हैं। ये रेमेडी आपके चेहरे के साथ साथ आपके हाथ पैरों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। तो इस तरीके से अच्छे से आप फेस की पाँच से सात मिनट मसाज करेंगे। मसाज करने के बाद आप चाहें तो नॉर्मल पानी से अपना फेस वॉश कर सकते हैं। आप इसे अगर ग्लोइंग पैक की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं और या फिर आपने इसे as a hair remover pack की तरह इस्तेमाल किया है तो आप किसी भी कॉटन हैंगी या फिर किसी भी वाइप स्पंज की हेल्प से इस रेमेडी को हल्का सा प्रेशर के साथ रिमूव करेंगे तो आपके बचे कुचे जो अनवांटेड हेयर, facial hair जो रोए हैं वो भी आपके निकल के बाहर आ जाएंगे। सो, इस तरीके से आप घर की चीज़ों से ही बहुत ही आसानी से अपने चेहरे पर इंस्टेंटली ग्लो ला सकते हैं, अनवांटेड हेयर से छुटकारा पा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मैंने इस रेमेडी को रिमूव करने के बाद नॉर्मल पानी से फेस वॉश कर लिया है। इसके बाद आपको एक स्टेप और करना है। यदि आप किसी पार्टी फंक्शन में जा रहे हैं, आपको क्या करना है, आपको लेना है आइस क्यूब, उसको किसी भी हैंकी में, कॉटन के कपड़े में आप रखें, इस तरीके से स्किन पर डैब डैब करेंगे। तो इसके बाद क्या होगा फ्रेंड्स, यदि आप अपने चेहरे पर मेकअप करेंगे तो आपका मेकअप बहुत ज़्यादा ग्लो करने वाला है, ये स्किन को काफ़ी ज़्यादा रिफ्रेश फील कराने वाला है। यदि आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा गर्मियों में पसीना आता है जिसकी वजह से आपका मेकअप खराब हो जाता है, तो ये वाला स्टेप आप इस रेमेडी को अप्लाई करने के बाद जरूर करेंगे। सो, मुझे भी एक फंक्शन में जाना है तो इसलिए ये वाला स्टेप मैंने किया है, तभी ये मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि मुझे इससे बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से आप कॉटन के कपड़े में आइस क्यूब वाला जो ये ट्रिक है जरूर करिएगा। वीडियो में जो भी मैंने टिप्स बताई हैं उनको आप एज इट फॉलो करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। तो यहाँ फेस बहुत अच्छे से क्लीन हो चुका है, स्किन बहुत ज़्यादा रिफ्रेश फील हो रही है, स्किन बहुत ज़्यादा स्मूथ हो गई है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने तो अपने घर पे ही बहुत अच्छे से skin care कर लिया है, फेशियल भी हो गया, हेयर रिमूव भी हो गया है।
साथ ही फ्रेंड्स, हो सकता है कि एक बार के इस्तेमाल से इस रेमेडी से आपके अनवांटेड हेयर सारे रिमूव ना हो, तो उसके लिए आप इसे वीक में दो से तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ग्लो आपके चेहरे पर जरूर आएगा।
तो बहुत ही अच्छी रेमेडी है, आप भी इसे जरूर ट्राई करिएगा। सो आई होप फ्रेंड्स आज का वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल एंड यूजफुल रहा होगा। सो वीडियो देखते ही इस रेमेडी को जरूर ट्राई करिएगा। जब भी आपको किसी पार्टी फंक्शन में जाना हो तब तो जरूर करिएगा। सो फ्रेंड्स वीडियो को यहाँ तक देखा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
एंड चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, thank you for watching.